गलत के आपने अर्शी दीदी उन्हें यहां से बेच दिया और खोद यहां रोक है किसी को भी बुरा लगेगा ना यह सोच के अर्शी की सोच इतनी छोटी नहीं है बात सोच की नहीं है बात है बुरा फील कराने की जो आपने अर्शी दीदे को कराया जहनक जहां अर्शी को बूरा फिल होने की बात कहती है क्योंकि अनी उसके साथ नहीं गया वहीं अब जहनक को चुप करा देता है अनी ये बोलकर कि अर्शी और उसके बीच उसे पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि अर्शी की सोच इतनी छोटी नहीं है और अब धीरे धीरे दोनों के बीच जहां पहले तो अर्शी के साथ नहीं जाने की थी अब अनी जहनक से पूछता है कि जब पूरी फैमिली वहां थी तब जहनक ये सब बाते क्यों नहीं बोली उनके सामने पर जहनक अनी को ही पूछती है कि क्या उनका परिवार उसे बोलने भी देता है कभी और अब जब अनी उसे पूछता है कि वो ये सब क्यों बोल रही है तो अब जनक गुसे से कहती है कि उसे अपना गुसा निकालना है क्योंकि वो बहुत परेशान हो गई है और जहां अनी को ये लगता है कि जन अपनों के बीच आ गई इसलिए ऐसा बिहेव कर रही है क्योंकि अब उसे अन्नी की ज़रूरत नहीं है शायद पर अब जनक बोलती है कि अन्नी अपने हदे पार कर रहा है बार बार वो भी उसके लिए जिससे खुशी नहीं मिलती ये सब से पर अब अनी बोलता है कि वो ये सब उसकी खुशी के लिए नहीं कर रहा है बस अपनी कुछ responsibilities हैं उसकी जो वो निभा कर वहां से चले जाएगा पर एक बार फिर अनी और जनक के बीच अर्शी को लेकर बहस हो ही जाती है और अब अनी जनक को मतलबी बुलाता है और बोलता है कि अनी ने ये सब जनक पर तरस खाकर किया है और जहां जनक बोलती है कि अनी ने ये सब उस पर तरस खाकर किया है और अब जनक के अंदर की आग जल रही है और अनी से पूछती है बड़ा सवाल कि responsibility क्या है वो जानते भी है क्या अगर जानते तो एक लड़की की मांग पढ़ने के बाद बार-बार उस शादी को नकली नहीं बताते आप चहे जैसी भी थी शादी हुई थी हमारी पंडिक जी के सामने भी आप यही बोलते रहे हां जानती हूँ मैंने भी वही बोला पर क्या आपने कभी जानने की कोशिश की है कि मेरे दिल में क्या है यह जिम्मेदारी उठाने की बाद आपको सोट नहीं करती सर जी और मन ही मन में अपने आप को देती है जवाब जो वो अन्नी को कभी बता नहीं सकती पर अन्नी अब जहनक को बोलता है कि एक बार उसकी एक्जाम्स खत्म हो जाएगा तो वो वापस कभी नहीं आएगा उसके पास मैं चाहता हूँ तुम दोनों खुश रहो और इसमें मेरा कोई फाइदा नहीं है एक दिन दुम समझ जाओगी कि मैंने तुम्हारे लिए जो किया दिल से किया खुद को हर्ट होने लिए लेकिन तुम्हारे लिए सब कुछ किया पर चौका देती है जहनक उसे अपना जवाब दे कर अब आगे क्या होगा जहनक और अनिरूत के बीच देखते रहे ये दूरियां आखिर क्या वाके आ रहा है दोनों के बीच या दोनों लेकर आ रहे हैं दूरियां अपने बीच देखते रहे जहनक की अपडेट्स यहीं कम्प्लीट बॉलिवुड पर इसकी हद होती है और आप बार बार वो हद पार करते हैं सर्ची